कई लोग इन आवाज़ों के बारे में दूसरों से बात नहीं कर पाते। बहुत मुश्किल होता है कि दूसरों से डिस्कस किया जाए कि आपके वॉइसेस के एक्सपीरियंसेस कैसे हैं, क्योंकि दूसरे लोग किस तरह से रिएक्ट करेंगे उसका बहुत बड़ा असर पड़ता है आपके इन आवाज़ों के अनुभव पर। आपको लगेगा कि शायद इन आवाज़ों से कोप करने के लिए दूसरों से बात कर लेनी चाहिए, जैसे कि घर परिवार में किसी से बात कर लें, पर आप पाते हैं कि दूसरों के जो रिएक्शंस हैं उनकी वजह से तो इन आवाज़ों से डील करना अब और भी मुश्किल होता जा रहा है। इससे समस्या तो और बढ़ गई। पहले तो लगता था कुछ लोगों पर भरोसा करते हैं, उनको बता दिया जाए, पर जब दूसरे लोग बड़े ही गुस्से में या बड़े ही डिनाइल के साथ जब रिएक्ट करते हैं, आपको ज़बरदस्ती कहते हैं कि इन पे ज़्यादा ध्यान मत दो, क्यों परेशान हो रहे हो, या जब वो आपके एक्सपीरियंसेस को समझते ही नहीं हैं, तो ऐसे में आपका स्ट्रेस इन आवाज़ों को लेकर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप और भी अकेला महसूस करते हैं। आपको लगता है कि अब इन आवाज़ों के बारे में ना मुझे दूसरों से छुपाना चाहिए, बताना नहीं चाहिए। तो आप अकेले में चुप चुप के इन आवाज़ों को सुनते हैं और उन पर रिएक्ट करते हैं। इससे आपका जो आवाज़ सुनने का जो अनुभव है वो और भी पीड़ादायक हो जाता है, और भी पेनफुल हो जाता है। इनफैक्ट इससे उनकी फ्रीक्वेंसी भी बढ़ जाती है। आप नहीं बता पाते दूसरों को कि आप कितना इन वॉइसेस को सुनते हैं, कैसा आप फील करते हैं। आप छुपाते हैं, दबाते हैं, झूठ बोलते हैं। इनफैक्ट अगर कोई पूछ भी ले तो भी आपको शर्मिंदगी महसूस होती है कि मैं सब कुछ ना बता दूं इन लोगों को, कहीं ये लोग पता नहीं कैसे रिएक्ट करेंगे। और यही वजह है कि कई बार जब लोग डॉक्टर से भी पहली बार मिलते हैं तो पूरा खुलकर नहीं बता पाते, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि डॉक्टर समझेंगे कि आप पागल हैं, ऐसा लग सकता है पेशेंट को। अलग-अलग धारणाएं होती हैं जो पेशेंट बना लेते हैं कि दूसरे कैसे रिएक्ट करेंगे उनकी वॉइसेस को लेकर। आप ऐसा पाएंगे कि दूसरे लोग आपकी इन वॉइसेस को कई सारे मीनिंग दे देंगे। वो ऐसा एज्यूम कर लेंगे कि इन आवाज़ों का आने का मतलब है कि आप बुरी तरह बीमार हो, बहुत बुरी मेंटल कंडीशन में हो। कुछ लोगों को फ़र्क ही नहीं पड़ेगा और वो सोचेंगे हाँ आप वियर्ड तो हो ही, पहले भी थे, ये वॉइसेस जो हैं आपके नेचर का पार्ट है, वो इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, इसका भी असर पड़ेगा। और कई लोग समझेंगे ही नहीं कि ये वॉइसेस का सुनाई देना क्या होता है, कैसा होता है, जिसकी वजह से बड़ा फ्रस्ट्रेटिंग होगा आपके लिए, क्योंकि आप समझा ही नहीं पाएंगे उनको कि ये क्या महसूस कर रहे हैं आप। इसीलिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति को चुनें जिससे कि आप इन आवाज़ों के बारे में बात करें जिस पर आप भरोसा करते हो और आपको कंफर्टेबल महसूस होता है उनसे इस बारे में बात करके। कोई ऐसा व्यक्ति जिससे कि आप खुल के शेयर कर पाएँ और वो सुन पाएँ, समझ पाएँ कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। इसी से जुड़ा एक और पहलू होता है कि लोग जो होते हैं जिनको आवाज़ें सुनाई देती हैं वो बहुत ज़्यादा stigma फेस करते हैं, क्योंकि लोगों में बड़े अलग-अलग तरह के मिसकंसेप्शंस हैं इन आवाज़ों को लेकर, इन Hallucinations को लेकर। कई लोग ऐसा सोचते हैं, मानते हैं कि जिनको ये आवाज़ें सुनाई देती हैं वो लोग बड़े डेंजरस होते हैं, वो लोग बीमार होते हैं, वो लोग तो रिहैब सेंटर में रहने लायक होते हैं, उनको तो मेंटल हॉस्पिटल में ही रहना चाहिए, बड़े भयानक होते हैं, न जाने कब क्या कर लेंगे, न जाने ये आवाज़ें उनको क्या कह देंगी और वो लोगों का नुकसान पहुंचा देंगे। तो लोगों में इस तरह की मिसकंसेप्शंस का पाया जाना बहुत आम है। बहुत अपसेटिंग होता है, बहुत दुखदाई होता है कि जब लोग इस तरह से आपको जज करते हैं।
खासकर कि तब जब ये लोग आपके दोस्त हों, आपके बेस्ट फ्रेंड्स हों, आपके भाई बहन हों, रिश्तेदार हों या आपके बिल्कुल क्लोजेस्ट फैमिली मेंबर्स, मतलब आपके पेरेंट्स ही क्यों ना हो, तब बहुत ही बुरा लगता है कि इन आवाज़ों को कोई नहीं समझ पा रहा। पर ये ज़रूरी है ध्यान में रखना कि आप अकेले नहीं हैं और आपको उन लोगों से ज़्यादा बहस करने की, उन लोगों को ज़्यादा समझाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है जो इन आवाज़ों को समझ ही नहीं सकते, जो आपके इन अनुभवों को ज़रा सा भी पहचान नहीं सकते, उसको एक्नॉलेज नहीं कर सकते। इसलिए जिन लोगों को ये आवाज़ें सुनाई देती हैं, प्रेफर किया जाता है, उनको रिकमेंड किया जाता है कि केवल उन्हीं से डिस्कस करें इसके बारे में जो इनको समझते हो, जो इनको लेकर आपके प्रति एक कंपैशनेट और बहुत ही काइंड एम्पैथेटिक एटीट्यूड रखते हों। और ज़्यादातर इनमें या तो कुछ फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं या फिर आपके डॉक्टर्स हो सकते हैं। इसलिए डॉक्टर्स के साथ खुलकर इस बारे में बात करना बेहद ज़रूरी होता है।